अमेरिका में कोरोना वायरस का संकट लगातार बढ़ता जा रहा है। इस बीच न्यूयॉर्क के चिड़ियाघर में एक बाघिन के कोरोना वायरस से संक्रमित होने का मामला सामने आया है। बताया जा रहा है कि चिड़ियाघर के एक कर्मचारी के जरिए वायरस का संक्रमण बाघिन तक पहुंचा है। इसे किसी जानवर को कोरोना होने का पहला ज्ञात मामला बताया जा रहा है। बता दें कि ताज़ा जानकारी के मुताबिक अमेरिका में कोरोना वायरस से 24 घंटे में 1200 लोगों की मौत हुई है, जबकि मृतकों की कुल संख्या 12,000 के पार पहुंच गई है। बहरहाल बाघिन के संक्रमित होने का मामला न्यूयॉर्क के ब्रॉन्क्स चिड़ियाघर का है। अधिकारियों के मुताबिक बाघिन में संक्रमण चिड़ियाघर के ही किसी कर्मचारी से पहुंचा है। अमेरिका के कृषि विभाग की राष्ट्रीय पशु चिकित्सा सेवा प्रयोगशाला में बाघिन के नमूने का परीक्षण किया गया था। ब्रॉन्क्स चिड़ियाघर की वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन सोसाइटी ने मीडिया को जानकारी दी है कि उसका एक कर्मचारी जो बाघों की देखभाल के काम से जुड़ा है वह कोरोना से संक्रमित था, जिस वजह से चार साल की यह बाघिन भी कोरोना के संक्रमण की चपेट में आ गई है। हालांकि ब्रॉन्क्स चिड़ियाघर को एक मार्च को ही आम लोगों के लिए बंद कर दिया गया था। सोसाइटी ने बताया है कि बाघिन नादिया और चिड़ियाघर में मौजूद अन्य पांच बाघों और शेरों में सांस की बीमारी के लक्षण दिखाई देने के बाद उनके नमूने लिए गए थे। चिड़ियाघर की ओर से बताया गया है, बाघिन नादिया, उसकी बहन अजुल, दो अमूर बाघ और तीन अफ्रीकी शेरों में सूखी खांसी के लक्षण दिखाई दिए थे। हालांकि सभी के ठीक होने की उम्मीद जताई जा रही है, जबकि चिड़ियाघर के और दूसरे जानवरों में अभी ऐसे कोई लक्षण नहीं दिखाई दिए हैं। अमेरिका में एक बाघिन के कोरोना संक्रमित पाए जाने के बाद अब भारत सहित पूरी दुनिया की टेंशन बढ़ गई है। देश के सभी चिड़ियाघरों में हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। सेंट्रल जू अथॉरिटी ने कहा है कि देश भर के सभी चिड़ियाघरों को हाई अलर्ट पर रहने के लिए कह दिया है। सीसीटीवी के जरिए सभी जानवरों की 24 घंटे निगरानी का आदेश दिया गया है। जानवरों में किसी लक्षण या असामान्य व्यवहार दिखने पर एहतियाती कदम उठाने और जांच कराने को कहा गया है। सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को लिखे लेटर में सेंट्रल जू अथॉरिटी के सचिव एसपी यादव ने कहा है कि जानवरों की सावधानी पूर्वक निगरानी की जरूरत है और यदि किसी जानवर में लक्षण दिखते हैं तो इसकी जांच करानी है। संभावित संक्रमित जानवरों के कोरोना वायरस जांच के लिए सैंपल एनिमल हेल्थ इंस्टीट्यूट को भेजने को कहा गया है। चिड़ियाघरों में कोरोना संदिग्ध जानवरों को क्वारंटाइन करने के भी निर्देश दिए गए हैं। तीन प्रयोगशालाओं में जानवरों की कोरोना टेस्टिंग के इंतजाम किए गए हैं। कोरोना वायरस अभी मानव से मानव में ही ट्रांसफर हो रहा है। यदि यहाँ जानवर भी इससे संक्रमित होने लगे तो कोरोना की चुनौती कई गुना बढ़ जाएगी। पर्यावरण और पारिस्थितिक तंत्र के लिए बड़ा संकट उत्पन्न हो जाएगा। आप कल्पना कर सकते हैं कि इंसानों को नियंत्रित करना और कोरोना संक्रमण के चेन को तोड़ना इतना मुश्किल है तो जानवरों को सुरक्षित करना कितना मुश्किल होगा।
कोरोना वायरस अभी नया है और इसको लेकर बहुत कुछ साफ नहीं है। ऐसे में अमेरिका में जानवरों की देखभाल वाली संस्था यूएसडीए ने लोगों को सलाह दी है कि यदि कोई कोरोना संक्रमित है तो उसे जानवरों से दूरी रखनी चाहिए। पालतू जानवरों से भी दूरी बनाए रखें जब तक इस वायरस को लेकर और चीज़ें स्पष्ट ना हो जाएं। दोस्तों, आपकी क्या राय है इस बारे में हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।